आज मेरे हाथ में एक अमेजिंग प्रोड़क्ट की चाबी है जिसमें आप अकर आप देहोगे तो लॉक अनलॉक के लिए आपको जो है की बटन्स मिल जाते हैं और रेनॉल का लोगो मिल जाता है आज मेरे सामने खड़ी है रेनॉल्ट कुईड और यह नाइट एडिशन है ल जानते हैं प्रोड़क्ट के बारे में कि यह प्रोड़क्ट ऑफर क्या कहा कर देता आपको आपको सामने के साइड आपको कुछ इस तरीकी के डियारेल्स का सैटप मिल जायेगा इसी के अंदर इंडिकेटर्स मिल जाते हैं नीचे आपको देखोगे तो हैलोजन बेस्ट ल यहां वॉशर मिल जाएगा, और वीम्स मिल जाते हैं, साइड में इंडिकेटर्स, इलेक्रोनिक तरीके से अर्जेस्ट वगराप कर सकते हैं, आगे दो डिस्क बिल जाएंगे, और स्टैलिश वील कैप मिल जाते हैं, और सेक्शन इसके अंदर जो आपको मिलेगा, आराउंड रूफ रेल्स मिल जाता है, हाला कि यह फंक्शनल नहीं है, बर टेक के डिजाइन एलिमेंट मिल जाता है, एंटीन आपको मिल जाएगा, और पूरी ही जो गाड़ी है, ब्लैक डाउट आपको मिलती है, नाइट एडिशन है, तो ब्लैक डाउट तो जरूर मिलेगी ही जाते हैं, और इसको सेंसर मिल जाते हैं, हाई मोंट स्टॉप लैंप, वाइपर, डिफॉगर, एसेच नहीं है इस खिंदर, और यहां से आप जो है फ्यूल अप करवा सकते हैं, और अगर आप देखोगे तो ड्रैवर साइड आपको यहां एक की के लिए मिल जाता है, ताक आपको ऑफर करेगी, around 3731 mm की स्किंदर लेंथ में जाती है, वहीं अगर आप इसकी वृत की बात करते हैं, around 1579 mm की स्किंदर वृत मिल जाती है, वहीं अगर आप इसकी हथ की बात करते हैं, Californian 你 का friends की कि यह हुई हैгор है सके एक हावी Цाहिज मिल जाते है, तो यह कुछ डakukan mis scans ह करते ही एक चीज मैंने नोटिस की इसकी यहां के साइड जो है क्वेड का एक बैज बना हुआ आता है और काफी सही लगता है नीची कोई भी आफ्टर मार्केट नहीं है यह कंपनी के थुरू ही आता है जो कि एक काफी अच्छा खासा जो है पूरा एक एम्बेंस क्रेट कर द सेटाप के लिए आपको सीटाप्मिल जाता है जिसके अंदर आपको क्लैमपर का कुछ डिजाइन present एजिंदाई का कहता है देखने में और हप चलते हैं इंटीर में एंटीर में इंटीर में आ हुए इसके Wijाते ही नियीर रिलेटेड मिल जाते हैं। है है यहां से आप पावर विंडोस विगर आप ढूर्क लोगए अपने बाड़ी को और यहां से जो है इस इवेंट्स का सेट अप मिल जाता है, यहां आपको वाइपर की कंट्रोल मिल जाते हैं, यहां आपको लाइट की कंट्रोल मिल जाते हैं, और स्टेरिंग अर्जेस्ट्मेंट की बात करते हैं, तो स्टेरिंग अर्जेस्ट्मेंट नहीं होता है, कोई भी अर्जेस्ट्में की ज़रूर फील देगा टियागो आती है टाटा की तो सेम इलेक्ट्रिक में उसका सेम ऐसे ही है लेकिन यह पैट्रोल है तो पैट्रोल में भी एक एम्टी में इस टाइप का लीवर दिया हुए काफी सही लग रहा है देखने में और हैंड ब्रेक आपको है मिल जाएगा उसक सब्सक्राइब कर लेते हैं तो मियो सिस्टम आपको कुछ इस तरीके का मिलेगा बस आपको चार चीजे इसकेंदर मिल जाती है और आप जो है अपने कोडिंग कंट्रोल कर सकते हैं और अप चला सकते हो लेकिन नहीं चलेगा और अगर आप देखोगे तो इसकेंदर आपको कुछ इस तरीकी की M.I.D. मिल जाती है यहां अर्पिम दिखाएगा बीच में स्पीडियोमेटर दिखाएगा पैट्रोल का गेज दिखाएगा हीट गेज दिखाएगा यहां कुछ वार्निंग भी आपको दिखाएगा बाकि यहां बटन से आप जो है ट्रिपे ट्रिप भी देख सकते हैं और माइलेज अगर आप सारी चीजी चेक कर सकते हैं उतनी अच्छी क्वालिटी मेरे को लगी नहीं इसकी डिसेंट है मेरे को उतना क्वालिटी अच्छा लगा नहीं और अगर आप इंटीर की बात करते हो तो वो भी उतना मतलब इंसेन या फिर अच्छा न क्योंकि यह बहुत ही दोदा cheap quality इसके अंदर use किया गया है मुझे अच्छा लगा नहीं उतना बाके आप देखोगे तो IRV मिल जाता है और lights के control यहां मिल जाते हैं यहां अगर आप देखोगे तो यह भी कुछ ऐसे ही है तो उतना पसंद आया नहीं यह माईक आपको मिल जाता है चोटा सा मिलता है इसका कोई sense बनता नहीं अगर आप इसको भी करोगे तो यह इतना space तो बन छोड़ी देता है तो मुझे लगता है कि उतना space है नहीं इसके अंतर basically कुछ इसका कोई sense नहीं बनता सही बता हूं तो मुझे ऐसा लग रहा है बाके अगर आप देखोगे तो flat आपको यह पूरा ही area मिल जाता है seats no doubt अच्छी है मुझे personally सही लगी seats लेकिन अगर आपकी height या फिर आपकी वृत जादा है तो यह आपको seat थोड़ी सी uncomfortable लगेगी और मुझे थोड़ा सा uncomfortable लग रहा है और यह especially यह part मुझे थोड़ा सा चुब रहा है और थोड़ा feel हो रहा देखते हो तो मुझे लगता है कि all तो ज्यादा better है इससे all to kata अगर आप देखते हो तो all to kata अन में थोड़ा space ज्यादा मिलता है और थोड़ी सी ज्यादा value वह आपको provide करेगी आप एक बर चलते हैं पीछे क्या space मिलता है उसके अंदर आप देखते हैं पीछे क्या space मिलत पीछे अपको और आगे जो है अर्जेस्टिबल हैंड बैसिकली जो इसका address है वो भी नहीं मिलता है तो कि ठाक है पीछे के space ना के बराबर है भाई सब उतना space है नहीं अगर आप देखो कि तो थाई support भी अच्छा नहीं है और अगर आप नी रूम लेग रूम की बात करते हो तो उतना वो सही नहीं है अगर मैं डोर भी बंद कर देता हूं तो दोर बंद करने के बाद तो मुझे ऐसा लगता कि मैं बेचा वीजा सा बैठा हूं बिल्कुल डबा डबा सा तो वो space इसके नहीं मिले गए बहुत ही ज़दा ही पास है और अगर आप इसमें चाहो कि त इन बंदे बिठा सको तो नहीं बिठा सकते आप और इसपेशली अगर आपकी ज्यादा है फिर हाइज जैसा है मैंने कि आगे बताया था आपको तो उतना comfortable पीछे आपको नहीं रहेगा अगर आप दो ट्रैवल करों को तो ऐस सच कोई भी प्रॉब्लम नहीं है अगर आप अगर आप इसके नीचे देखोगे तो इस पेर वील आपको कुछ रड़ कलर का मिलता है महरूम कलर का 165 70R 14 इंचिस का सेक्षिन आपको उसके अंदर मिल जाएगा तो ठीक है ऐसाच कोई भी प्रॉब्लम नहीं है बाकी बूट आपको जो है चाबिसे लॉक अलॉक करना थ्री सेलेंडर इंजन है पावर निकाल के देता है अराउंड 67.06 भी एच्पी निकाल के देगा टॉर्क 91 एनम का निकाल के देगा करेंट जो वेरियंट है आटोमेटिक है फ्योल टैंक की बात करते है अराउंड 28 लेटर से आसपस का फ्योल टैंक इसके इंदर मिल जाता है और वहीं अगर आप बात करते हैं इसके माइलेज की तो 22.3 kmpl आपको जो है हाईवेस पर निकाल के देगा और सिटी में आराउंड 16 kmpl की माइलेज आपको निकाल के देगा तो ठीक ठाक इंजन है सच कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आपको जो है एंसलेशन पैट भी सके दर मिल जाता है तो जी गाड़ी कैसी लगी मेरेको कमेंट करके जरू बताना और फीचर्स कैसे लगे और ये जो लिमेटिड एडिशन है ये कैसा लगा आपको value for money लगा नहीं लगा मेरेको कमेंट करके जरू बताना बाकि मिलते हैं एक नहीं अमेजिंग वीडियो के सा थाँ थाँ पर वच्छिंद वीडियो